I V M.
भाई हम हिंदुस्तानियों को बतियाना बड़ा पसंद है। बंगाली में अड्डा, उड़िया में खोट्टी, कन्नड़ा में हरटे और हिंदी में पुलियाबाज़ी। इस कला के लिए हमारी हर भाषा में एक शब्द है।
तो प्रणय और मैं तो अक्सर मिलकर पुलियाबाज़ी करते ही रहते हैं। हमने सोचा कि आपको भी इसमें शामिल कर लिया जाए। तो आइए प्रणय और सौरभ के साथ करते हैं पुलियाबाज़ी।
हेलो सौरभ, कैसे हैं आप?
बढ़िया प्रणय, तुम बताओ।
सौरभ, पिछली बार तो हम लोगों ने गांधी टैगोर पुलियाबाज़ी पे पुलियाबाज़ी कर ली। इस बार थोड़ा वापस भारतीय विदेश नीति की ओर रुख करते हैं।
बिल्कुल।
तो सौरभ, वैसे हम लोगों ने चाइना, ताइवान, पाकिस्तान, विश्व व्यवस्था ऐसे विषयों पर तो बातें की है पुलियाबाज़ी पर, लेकिन आज तक एक ऐसा एपिसोड नहीं किया जिसमें हम लोगों ने समझने का ये प्रयत्न किया हो कि भारत की विदेश नीति जैसी है वैसी आखिर है क्यों।
हाँ, ये बात तो ठीक है, एक पूरा हम लोगों ने मुआयना किया नहीं है।
तो उसी विषय पर बात करते हैं आज, और उसके लिए हमारे पास एक परफेक्ट गेस्ट है। तो हमारे साथ है डॉक्टर Aparna Pande. Aparna Director है Initiative of Future of India and South Asia, Hudson Institute, Washington DC में। और अपर्णा की एक नई किताब भी आ रही है, Making India Great, जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उसमें भारतीय विदेश नीति के भविष्य के बारे में उन्होंने लिखा है, और उनकी पिछली किताब भी थी इसी विषय पर, भारतीय विदेश नीति पर, From Chanakya to Modi, the evolution of India's foreign policy. तो अपर्णा से ही जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर भारत की विदेश नीति ऐसी है क्यों। तो अपर्णा, स्वागत है आपका पुलियाबाज़ी में।
नमस्कार प्रणय और सौरभ।
Thank you Aparna. तो आप ज्वाइन कर रही हैं हमें सीधे वॉशिंगटन डीसी से। तो सबसे पहले तो अपर्णा, मैं यही जानना चाहता था आपसे कि वैसे आप विदेश नीति में रुचि लेने कैसे लगी और आपको इंटरेस्ट कैसे आया इस सब पे?
तो प्रारंभ से मेरी रुचि इसलिए थी कूटनीति में, विदेश नीति में, शिक्षा से पहले, ग्रेजुएट स्टडी, स्नातक शिक्षा से पहले, पोस्ट ग्रेजुएट स्टडी से पहले भी, मेनली क्योंकि मेरे पिता का इसमें काफी योगदान था। वो शासन तंत्र में थे, प्रदेश में भी थे, केंद्र में भी अधिकारी थे, और उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा, उनको देखा, जाना, शासन के बारे में, प्रशासन, विदेश नीति, सियासत के बारे में।
हम्म, हम्म,
और मैंने ये पढ़ा भी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जो प्रथम प्रधानमंत्री थे और विदेश मंत्री भी थे, वो दूर-दूर की सभाओं में जाते थे, लोगों को समझाने की कोशिश करते थे, गांव वालों को कि भारत की विदेश नीति क्या है, भारत क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है और इससे क्या लाभ होगा, और फिर वो इससे अपनी विदेश नीति डालते थे।
हम्म, हम्म,
तो इससे मेरी रुचि, उत्सुकता बढ़ी। फिर मैंने ग्रेजुएट स्टडीज में, स्नातक शिक्षा में इसके बारे में पढ़ा, चाणक्य के बारे में पढ़ा और सोचा कि थोड़ा और मैं एक शोध करूं, रिसर्च करूं कि आंतरिक मामलों का विदेश नीति पर असर पड़ता है और क्या पड़ता है, और विदेश नीति का आंतरिक मामलों पर क्या प्रभाव पड़ता है।
हम्म,
सबसे ज्यादा अगर हम देखें भारत के चारों ओर देश हैं, बांग्लादेश हो, नेपाल, श्रीलंका, जो बांग्लादेश से हमारी नीति है, विदेश नीति है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध है, वो पश्चिम बंगाल की राजनीति और जनमत के विचार पर निर्भर होते हैं कई बार।
हम्म।
वैसे ही श्रीलंका के प्रति जो हमारी विदेश नीति है वो तमिल प्रांतों की राजनीति से। तो इस सबसे मेरी रुचि बढ़ती गई और फिर मैंने स्नातक शिक्षा में चाणक्य के बारे में, विदेश नीति के बारे में और गहराई में पढ़ा और इसी से मेरी दिलचस्पी बढ़ती रही और किताबें लिखने का मन किया। <laughs>
तो फिर इसी बारे में बात करते हैं अपर्णा, और आपकी जो पिछली किताब थी From Chanakya to Modi, उसमें आप आपने विश्लेषण किया है कि भारतीय विदेश नीति के कुछ प्रमुख विचार स्तंभ है जिनको आपने आइडेंटिफाई किया है। तो उसी बारे में थोड़ी बात करते हैं पहले और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है ये मुख्य विचार स्तंभ। तो सबसे पहले तो आ जाते हैं ये कौटिल्य, आपने बात भी की चाणक्य के बारे में और बुक के नाम में भी है, तो ये कौटिल्य नीति का वास्तविक तौर पे भारतीय विदेश नीति पर कुछ असर दिखता है क्या आपको अभी भी? ऐसे हम लोगों ने पढ़ा तो है आ, साम दान दंड भेद, या फिर हम लोगों ने पढ़ा भी है कि राजमंडल होते हैं, अरि शत्रु वगैरह वगैरह, तो इसका आपको क्या लगता है कि इन सब विचारों का, इस सब हेरिटेज का कुछ असर दिखता है कि आपको भारतीय विदेश नीति के conduct में?
जी। हाँ, दिखता है। एक ठोस असर दिखता है और एक सांकेतिक दिखता है।
हम्म।
तो अन्य देशों की भांति आधुनिक भारत की विदेश नीति भी दो थ्रेड्स पर आधारित होती है, आदर्शवाद जिसे हम आइडियलिज्म कहते हैं और यथार्थवाद जिसे हम रियलिज्म कहते हैं।
हाँ।
चाणक्य या कौटिल्य यथार्थवादवादी थे। चाणक्य भारत के कूटनीति और प्रशासन के जाने माने विचारक रहे हैं। उनका अर्थशास्त्र हम सबने पढ़ा है, प्रसिद्ध है और बहुत सारे लोग ये समझते हैं, आपने सही कहा है कि भारत की विदेश नीति उसी पर आधारित है। आ, मैं ये मानती हूँ कि कौटिल्य नीति का थोड़ा असर है, लेकिन आदर्शवाद का भी असर है, दोनों का असर है भारत की विदेश नीति पे। चाणक्य की नीति उतनी ही जानी मानी है हमारे यहाँ जैसे कि पश्चिम के देशों में मैकियावेली की थी, लेकिन इससे हम ये तो नहीं कह सकते कि सारे पश्चिम के देशों की कूटनीति मैकियावेलियन ही है।
हम्म। हम्म।
जिस समय कौटिल्य ने अपनी नीति बनाई थी उस समय मौर्य साम्राज्य के चारों ओर कई सारे देश थे और उनसे निपटने के लिए उन्होंने ये राजमंडल की संकल्पना की थी।
हम्म।
और राजमंडल हम जानते हैं ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स कहते हैं, समकेंद्रित वृत्त, और मौर्य साम्राज्य के चारों ओर ये थे।
हम्म।
तो उसी प्रकार आधुनिक भारत के भी अड़ोस पड़ोस के देश हैं जो दक्षिण एशिया के हैं, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, पाकिस्तान, और इन सब को हम प्रथम वृत्त में मान सकते हैं। और भारत के प्रति इनकी नीति, इसके बारे में हम और बातें कर सकते हैं, लेकिन भारत के लिए जो ये अड़ोस पड़ोस के देश हैं ये सबसे जरूरी रहते हैं, क्योंकि ये सबसे पहले कॉन्सेंट्रिक सर्कल में, सबसे पहले वृत्त में है।
हम्म। हम्म।
यथार्थवाद का यह असर भी है कि भारत ये विश्वास रखता है कि उसे अपने हितों की रक्षा करनी है और खुद ही करनी होगी और कोई उसकी मदद करने नहीं आएगा। लेकिन चाणक्य और कौटिल्य का एक सांकेतिक सिंबॉलिक महत्व भी है। आप और सौरभ जानते हैं कि दिल्ली का वह क्षेत्र जहाँ दूतावास स्थित है उसे चाणक्यपुरी कहा जाता है।
हम्म। हाँ, हाँ।
और उनकी तस्वीर लगभग सभी विश्वविद्यालयों के राजनीतिक विभागों में देखने को मिलती है।
हम्म।
पर इस सांकेतिक प्रभाव का अर्थ हम ये नहीं कह सकते कि हमारी विदेश नीति सिर्फ चाणक्य नीति है। नहीं तो हम ये भी कहें कि सभी नगरों में महात्मा गांधी के नाम पर सड़क है, परंतु हमारी विदेश नीति या प्रशासन केवल अहिंसावादी तो नहीं है, या बाबा अंबेडकर की प्रतिमाएं जगह जगह हैं, लेकिन अभी भी अस्पृश्यता, अनटचेबिलिटी दूर तो नहीं हुई है।
हम्म। हम्म।
तो दो असर है, लेकिन उतना नहीं जितना कई लोग मानते हैं, ये कहूंगी मैं।
हम्म।
और अपर्णा, आपको ये भी लगता है क्या कि जैसे Chanakya नीति जिस दौर में बनाई गई है, जब किंगडम्स होते थे, नेशन स्टेट्स नहीं थी, तो तो उसका रेलेवेंस अभी अलग है या कम है, या फिर आपको लगता है कि जो उनके लेसन्स हैं वो चिरकालीन हैं और अभी भी बहुत रेलेवेंट है किसी भी देश की foreign policy, मतलब उससे तो कोई भी सीख सकता है, ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ हिंदुस्तान सीख सकता है।
जी जी। हाँ, हाँ जी। अम, आपकी सौरभ, मैं आपकी सब बातों से सहमत हूँ, और वो इसलिए कि मैकियावेली भी अ, पूरे विश्व में लागू, सॉर्ट ऑफ उसकी बिलीफ्स हम, उसके प्रिंसिपल्स हम हम बिलीव कर सकते हैं, चाणक्य के भी। जो मुझे लगता है वो एक ये है कि चाणक्य भारत, सॉरी, आधुनिक भारत के पास एक चाणक्य ही हैं जिन्होंने एक किताब लिखी थी अर्थशास्त्र, जो कूटनीति के बारे में बातें करती है। चाणक्य के बाद हमारे पास कोई स्ट्रेटेजिस्ट, ऐसा कोई कूटनीतिक विद्वान नहीं था इतने दो तीन हजार, चार हजार, पांच हजार सालों में। तो एक जो हमेशा हमें दिक्कत होती है वो ये है कि हम एक जो जिसे लोग ग्रैंड स्ट्रैटेजी कहते हैं, विराट रणनीति या कूटनीति, उसमें भारत उतना आगे नहीं है बहुत देशों के मुकाबले में। तो कई बार मुझे लगता है कि हम इसलिए भी चाणक्य को याद करते हैं कि चाणक्य हमें ये एहसास दिलाता है कि हमारे पास कोई एक है जो विश्व भर में जाना माना है और जिसने कूटनीति पे लिखा था, और उसके, और क्योंकि हम पांच हजार साल पुराने हैं, हम अभी भी वही हैं, हम अभी भी अक्षुण्ण हैं, हम उसी जगह पे हैं जहां पर जहाँ पे प्राचीन भारत था, हम अभी भी चाणक्य के राजमंडल के हिसाब से चल सकते हैं। लेकिन दुनिया बदल गई है, अब राज्य नहीं है। अगर हम चाणक्य के की बात पे ही चलते हैं तो फिर आ, पाकिस्तान को छोड़िए, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका से हमारे रिश्ते अच्छे नहीं होने चाहिए। हमारे रिश्ते चीन, अफगानिस्तान, म्यांमार से ज्यादा अच्छे होने चाहिए,
हम्म।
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 क्योंकि वो उनकी ऐसी तो होता था ना, जो आपके बगल में है वो दुश्मन है, जो उसके उसके बगल में है वो दुश्मन का दुश्मन, इसका मतलब है आपका दोस्त है।
दोस्त हो गया।
तो वो तो अब लागू नहीं हो सकता, क्योंकि फिर अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन मेक्सिको और कनाडा होने चाहिए,
<laughs>
हम्म।
वो वो भी नहीं है। लेकिन जो उन्होंने कहा था कि राज्यों या महाराजा को याद रखना चाहिए, राजमंडल ऐसे जरूरी है कि जो हमारे अड़ोस पड़ोस के देश हैं वो बहुत जरूरी हैं हमारे लिए, हमारी सिक्योरिटी के लिए, हमारी कूटनीति के लिए, हमारी विदेश नीति के लिए। जो वो बात करते थे कि राजाओं को ध्यान रखना चाहिए, स्पाइज और गुप्त रखने चाहिए, वो सब लागू है। लेकिन मुझे लगता है कि ये ज्यादा सांकेतिक रह गए हैं इनका महत्व, उनका महत्व उतना ज्यादा विदेश नीति पे, और इसलिए भी नहीं है कि जिसने हमारी विदेश नीति बनाई, जो हमारे विदेश नीति के जो विचार स्तंभ हैं, वो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बनाए थे, और वो कुछ हद तक रियलिस्ट थे या यथार्थवादी थे, लेकिन काफी हद तक वो आदर्शवादी भी थे। तो जो हमारे विचार स्तंभ हैं, पीस एंड हार्मनी, जो हमारे विचार स्तंभ हैं कि भारत गुट निरपेक्ष रहेगा, कि भारत दुनिया की सुख और शांति के लिए काम करेगा, वो सब तो कौटिल्य ने नहीं कहा था।
कुछ इस तरह से भी सोच सकते हैं क्या अपर्णा, जब कौटिल्य ने वो बनाया था तो उनका ये था कि जो जिगीविशु है वो पूरे हिंदुस्तान पे उसको फतेह करनी है, लेकिन अब हिंदुस्तान तो फतेह किया हुआ है पूरा हमने, <laughs> तो और उसके बाहर की तो कोई हमें, और उसके बाहर तो एम्बिशन, कौटिल्य भी बोलते थे कोई एम्बिशन नहीं है, एक बार हिंदुस्तान पे वर्चस्व हो गया तो खत्म।
जी। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ, खत्म हो गया। हाँ। पर वो कौटिल्य का ही नहीं, काफी होगा। I mean, एक राज्य को छोड़ करके चोला, आ, बाकी सारे जो राजा थे आ, हिंदुस्तान के, आ, हम मुगलों को भी उसमें शामिल कर सकते हैं, वो सब भारत के बाहर नहीं गए।
हम्म। हम्म।
उनके हिसाब से भारत ही आ, उसके आगे चक्रवर्तिन को बाहर नहीं जाना।
हम्म।
आ, एक चोला साम्राज्य था, चोला राज्य था जो गया बाहर साउथ ईस्ट एशिया में, और फिर अंग्रेजी साम्राज्य।
और अंग्रेजी साम्राज्य हिंदुस्तान से तो नहीं गया इन द वे, मतलब उन्होंने हिंदुस्तान की सेना को एज अ बेसिकली अपनी
हाँ, लेकिन उन्होंने हमारा विश्व दर्शन बदल दिया।
हाँ, अच्छा, ठीक।
आ, आप ये देखें कि उनके पहले तो हम हम बाहर नहीं जाते थे, हम बाहर से व्यापार रखो, सब वैसे संबंध रखें, लेकिन हम हमने कभी हमारा जो विश्व दर्शन है, जो है जो कहता है कि मध्य पूर्वी एशिया से पूर्व एशिया तक पूरा का पूरा ये हमारा नेबरहुड है, आ, ये तो पहले नहीं था, ये तो अंग्रेज साम्राज्य का की देन है।
हम्म। हम्म, हम्म, जो वर्ल्ड वॉर वन में उन्होंने यहीं से फॉरेन ऑफिस से चलाया था लड़ाई।
हाँ हाँ, जंग से, हाँ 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 हाँ, और हमारी हमारी सेनाओं को ले गए थे, हमारे लोगों को ले गए थे। तो अब तो हम मानते हैं कि मिडल ईस्ट से South East Asia, Gulf of Aden to Straits of Malacca हमारा नेबरहुड है,
हम्म। hmm. ठीक।
हम्म।
इंडियन ओशन ये हमारा है और हमें इसकी सुरक्षा करनी है। ये तो हमें न मुगल साम्राज्य से, न मौर्य, न गुप्ता, कहीं से नहीं मिला।
और पुरानी बात छोड़ने से पहले एक और मुझे पूछनी थी चीज अपर्णा, कि आपने चाणक्य को एक काउंटर पॉइंट बनाया और चाणक्य ऑब्वियसली बहुत पॉपुलर भी हैं, आपने जैसे बताया चाणक्य पुरी है वगैरह है, तो लेकिन जैसे महाभारत में भी विदुर नीति है या शांति पर्व में भीष्म भी काफी शासन के बारे में बोलते हैं, तो वो खो गया है क्या?
जी। <laughs>
उसके बारे में हमारे यहाँ पे कोई विचार नहीं है? आपको लगता नहीं है कि वो रेलेवेंट रह गए हैं अभी?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। दिक्कत ये मैंने देखी है, आ, मैंने इतिहास पढ़ा है, मैंने स्नातक शिक्षा में भी और स्नातकोत्तर में भी मैंने इतिहास पढ़ा है। दिक्कत ये कि हम उतना पढ़ाते नहीं हैं इतिहास, हम सिर्फ वो बताते हैं लोगों को कि ये राजा आया, ये राजा गया, ये राजा आया, ये राजा गया। हम स्ट्रैटेजी, चाहे उसे आप कूटनीति कहें, रणनीति कहें, जो भी कहें, हम वो नहीं पढ़ाते।
हम्म।
अब शायद जब आप इंटरनेशनल रिलेशंस में पढ़ें या जब आप विदेश नीति पढ़ें तब भी आपको शायद अब शायद पढ़ाने लगे हों और कुछ विद्यालयों में पढ़ाते हों। लेकिन और ये एक मुझे जो नई किताब लिखी थी उसमें मैं ये आगे ये बात कहने की कोशिश करती हूँ कि हमारी भारत की एक दिक्कत है, वो ये है कि हम प्लानिंग नहीं करते, हम स्ट्रैटेजी नहीं करते। तो क्योंकि आप प्लानिंग और स्ट्रैटेजी नहीं करते तो फिर पुरानी किताबों से आप सिर्फ वो सीख लेते हैं जो आपको लगता है कि ये कल्चरली ठीक है या रिलीजन के के लिए ठीक है। आप इसलिए नहीं लेते कि उनसे आप कुछ सीखें कि आज के समय हम विदुर से या आज के समय हम भीष्म से या आज के समय हम कृष्ण से उनकी नीति या उनकी स्ट्रैटेजी के बारे में कुछ सीख सकते हैं और सीख आज लाएं। जो कुछ लोग उसको लाते हैं वो फिर उसको सिर्फ रिलीजन की तरफ से ले आते हैं, उसको स्ट्रैटेजी की तरफ से नहीं लाते, उसको विदेश नीति या कूटनीति की तरफ से नहीं लाते।
बिल्कुल, जैसे सौरभ वो युगांत जो किताब लिखी है इरावती कर्वे ने, उसमें जो अपर्णा कह रही है वैसे डिस्क्रिप्शन है ना कि कैसे कृष्ण ने स्ट्रेटेजी यूज की या के ऊपर, वो उस तरीके की डिस्कशन कहाँ होती है?
इरावती कर्वे ने। हम्म।
हम लोग या तो फिर एक किताब है जिसको हम लोगों को बस उसको उसकी पूजा करनी है वैसे ही सोच के रखते
हाँ, हाँ, हाँ।
अरे पूजा छोड़ो, महाभारत के लिए तो बोलते हैं घर में रखोगे तो लड़ाई हो जाएगी।
नहीं नहीं, महाभारत की नहीं बट गीता की तो हो जाती है ना।
हाँ,
हम्म हम्म।
हाँ, हाँ।
वो ये हो जाता है ना कि आप गीता पढ़ोगे लेकिन गीता फिर आप पूजने के लिए पढ़ोगे, आप उससे कोई नीति निकालने के लिए नहीं पढ़ोगे।
नहीं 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 अपर्णा, हिंदुस्तान में पिछले एटलीस्ट दस साल में ना मैनेजमेंट में गीता से मैनेजमेंट टिप्स लेने के तो कोर्सेज बड़े पॉपुलर हो रहे हैं। ठीक है?
बड़ी अच्छी अच्छी बात है।
हाँ हाँ खूब खूब है खूब है। एग्जीक्यूटिव टिप्स की गीता फॉर मैनेजमेंट ये वो करके खूब चल रहे हैं आजकल। लेकिन मेरे ख्याल से ये बिजनेस वर्ल्ड में ज्यादा है और पता नहीं टाइम पास के लिए है, उससे सही में लोग कितना करते हैं, पर मैंने कोर्सेज की एडवर्टीजमेंट्स तो मैं खूब देखता हूँ आजकल।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ तो उसमें मेरा प्रश्न ये होगा कि क्या हम ये इसलिए कर रहे हैं ताकि हम दिखा सके कि हमारे पास भी पुरातत्व में कुछ हुआ था या हम असल में कुछ सीख रहे हैं उससे?
हाँ नहीं, मेरे ख्याल से कोशिश तो रहती है सीखने की, पर मुझे ये नहीं पता कि इस तरह से लाइक सीरियस स्कॉलरशिप मेरे हिसाब से नहीं, सीरियस स्कॉलरशिप वो तो मिसिंग है।
हाँ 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 हाँ। जैसे वो है ना कि वैदिक मैथमेटिक्स भी है और वैदिक साइंस भी है, वो तो सही नहीं है ना।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल तो हाँ हाँ करेक्ट
आई मीन साइंस तो साइंस होनी चाहिए और गणित तो गणित होनी चाहिए।
हाँ हाँ वो बात ठीक है, वो मेरे ख्याल से सीरियस स्कॉलरशिप मिसिंग है। और और प्लस मेरे को लगता है गीता वैसे भी जो है वो गीता आपका पर्सनल conduct के लिए ज्यादा अप्रोप्रिएट है, जबकि हम शांति पर्व या विदुर के जो चीजें हैं उनको मिस कर देते हैं जो कि ज्यादा रेलेवेंट है इन चीजों में।
हाँ। हाँ हाँ। आपकी बात सही है सर।
तो ठीक है, ये एक विचार स्तंभ हो गया, मतलब हेरिटेज से रिलेटेड, और इसमें हम लोगों ने बात की अर्थशास्त्र काफी महत्व रखता है। अब दूसरी बात आपने अपर्णा कही कि जैसे ब्रिटिश राज का एक बहुत बड़ा योगदान था कि भारत का विश्व दर्शन बदल गया उससे, तो और क्या चीजें थी जो ब्रिटिश राज ने लाई जिसकी वजह से हमारे आज तक जो विचार हैं foreign policy के वो शेप हुए?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
जैसे मुझे एक लगता है हमेशा हम लोग जो मार्केट्स और इकोनॉमी, हमेशा हम लोग बिजनेसेस को एक शोषण के रूप में देखते हैं कि ये शोषण करेगा जो भी बिजनेस हो रहा है, वो मुझे लगता है शायद colonial एक्सपीरियंस से जुड़ा हुआ है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो ऐसी क्या चीजें थी ब्रिटिश राज की जिसका असर आज भी देखा जा सकता है भारतीय विदेश नीति
हम्म, तो मैं आपकी बात पे आऊंगी प्रणय, लेकिन पहले मैं दो बताऊंगी जो जो मुझे लगता है कि विरासत में जो हमें दो अनुपम जो जो अच्छी उपलब्धियां प्राप्त हुई अंग्रेजी साम्राज्य से। सर्वप्रथम तो हमारी डेमोक्रेसी, प्रजातंत्र था, और उसके अधीन जो संस्थाएं हैं, न्यायपालिका, विधायिका, स्थायी प्रशासन तंत्र, ये सब अंग्रेजी साम्राज्य की ही हैं। ये संस्थाएं कार्यपालिका पर आवश्यकता अनुसार अंकुश लगा सकती हैं। पहले तो राजा महाराजा थे, वो सर्वोपरि हुआ करते थे। अब ये संस्थाएं स्थायी हैं और इनमें अधिकार है, तो स्थायी होने के कारण ये प्रशासनिक तंत्र का प्रभाव बढ़ जाता है। ये नेतृत्व को सही जानकारी दे सकती हैं, सलाह दे सकती हैं और इसलिए ये ज्यादा प्रभावी बन जाती हैं तथा उसको प्रभावी बनाने में ये संपन्न कराने में भी महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं ये सारी संस्थाएं। दूसरी बड़ी then मैंने जो पहले कहा था वो ये है कि आधुनिक भारत का विश्व दर्शन है।
विश्व के अन्य देशों के प्रति हमारा रुख, हम वर्ल्ड व्यू कहते हैं। जैसे मैंने कहा था, चोला साम्राज्य ही भारत को छोड़ के बाहर गया था, वरना अधिकतर भारतीय राज्यों के दृष्टिकोण बहुत संकीर्ण थे, वो भारत के अंदर ही रह गए थे।
हम्म।
दक्षिण में मुगल राज्य उत्तर भारत को ही ज्यादातर तवज्जो देता था। अंग्रेजों ने पहले तो हमें ये सीख दी कि जो हमारे पड़ोसी देश हैं, राजमंडल का भी असर था, थोड़ा अंग्रेजों का भी, कि बर्मा, सीलोन, तिब्बत भी हमारे प्रशासन के लिए, हमारी सुरक्षा के लिए जरूरी है।
हम्म।
और आज जो हमारा विश्व दर्शन है वो इससे आया है। और दक्षिण एशिया के देशों की तरफ जो हमारा रुख है वो थोड़ा राजमंडल से और थोड़ा अंग्रेज साम्राज्य के कारण है। हम उनको कैसे देखते हैं, हमारे लिए दक्षिण एशिया के देश इतने जरूरी क्यों हैं।
हम्म।
तीसरा जो आपने कहा था व्यवसाय और व्यापार के बारे में, तो जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी की एक आ, मैं मानती हूँ ये उसकी एक नेगेटिव लेगेसी ये है कि भारत हर कोई मल्टीनेशनल, हर कोई फॉरेन कंपनी को ऐसे देखता है कि वो कंपनी आएगी और फिर उसके बाद वो मुल्क आएगा और फिर से अंग्रेज साम्राज्य हमारे यहाँ हो जाएगा, हाँ, हम गुलाम हो जाएंगे।
हम गुलाम हो जाएंगे उनके, मतलब वही शब्द यूज भी करते हैं लोग। हाँ।
हाँ, हम गुलाम हो जाएंगे। तो हम ये नहीं चाहते कि हम गुलाम हो जाएं, तो इसलिए वॉलमार्ट हो, कैरफूर हो, आ, कोई भी हो, हमें आत्मनिर्भर होना है, आ, हमें मेक इन india करना है, हमें सेल्फ सफिशिएंट होना है, और हमें व्यापार में ही नहीं बल्कि डिफेंस में भी।
हम्म। हम्म।
और इससे दिक्कत ये होती है कि हाँ जरूर होना चाहिए आपको सब, आपको आत्मनिर्भर होना चाहिए, आपको सब बनाना चाहिए, लेकिन पहले अगर आपने पिछले सत्तर साल में आप ये नहीं कर पाए हैं, ज्यादातर मुल्क वो बड़े बने हैं जिन्होंने आत्मनिर्भरता नहीं अपनाई, जिन्होंने ज्यादा व्यापार किया, ज्यादा ज्यादा व्यवसाय किया और फिर उससे वो बड़े बने। तो भारत को उनको देखना चाहिए। जैसे चीन, चीन कैसे बड़ा बना है, आत्मनिर्भर बन के तो नहीं बना, व्यापार और व्यवसाय बढ़ा के बनाए, उसने सैन्य शक्ति बढ़ाई है उसके बाद अपनी।
हम्म।
अमेरिका, लेकिन ये एक है और ये मालूम नहीं कितने साल रहेगा, लेकिन हमारा ये एक अंग्रेजी साम्राज्य का ये एक है लेगेसी कि हम गुलाम न बन जाएं, तो इसलिए हम व्यापार और व्यवसाय को हमेशा टेढ़ी नजर से देखते हैं जब वो बाहर से आती है।
हम्म।
तो ये अपर्णा, ये काफी लोग ऐसा बोलते हैं कि ऐसा होता है, पर मैं ये चीज थोड़ा और समझना चाहता हूँ, और आपने तो इसको डीपली स्टडी किया है, तो अब तो बहुत साल हो गए हैं और कितनी जनरेशन बीत गई है, जो अभी लोग हैं भी ब्यूरोक्रेसी में वगैरह, वो लोगों का तो कोई एक्सपीरियंस नहीं है कॉलोनियल ऑब्वियसली। तो ये किस तरह से इंस्टीट्यूशनलाइज हुई है चीज की जो नया व्यक्ति आता है वो भी इसी विचार से इतना ज्यादा प्रभावित हो जाता है?
सौरभ, एक अंग्रेजी का फ्रेज है, आपने पढ़ा होगा I am sure, उसको ग्रुप थिंक कहते हैं कि बेसिकली जो एक इंस्टीट्यूशन होता है या एक ग्रुप होता है, अगर आप उसमें भर्ती हो जाते हैं तो आपको उसमें अगर रहना है तो आपको वैसे ही सोचना है जैसे बाकी सब सोच रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक तो प्रशासन तंत्र का है, एक तो ब्यूरोक्रेसी, इंडियन फॉरेन सर्विस हो, आईएएस हो, इन सबको जो पढ़ाया जाता है, इन सब के जो बड़े हैं और जब ये भर्ती होते हैं तो एक है, एक गुलाम मेंटालिटी है, पर इसकी जो वो जो जो सिखाया जाता है वो ये है कि जो इंडियन स्टेट है वो ये सोचता है कि वो माँ बाप है, वो ज्यादा जानता है लोगों से, तो उसको डिसाइड करना चाहिए कि उसके बच्चे जो हैं वो उनका व्यवसाय, आर्थिक नीति, विदेश नीति, सारी नीतियां स्टेट बनाएगा लोगों के लिए, क्योंकि लोगों को सही नहीं मालूम अपने बारे में। दूसरा ये भी है कि वो उसका विश्वास है स्टेट का, भारतीय प्रशासन का, कि जो मार्केट है वो सही काम नहीं करेगी, तो हमें मार्केट पर अंकुश लगाने हैं।
हम्म।
उसका कारण एक ये है कि अगर हम मार्केट को जो चाहते वो करने देंगे तो विदेशी कंपनीज आ जाएंगी, जो विदेशी इन्वेस्टमेंट आएगा, निवेश आएगा, वो हमारे लिए, हमारे लोगों के लिए सही नहीं होगा, वो उस कंपनी के लिए या उस मुल्क के लिए सही होगा। तीसरी बात, इतने सालों से जो ये पॉलिसी चलती आ रही है उससे कुछ कंपनीज, ज्यादातर भारतीय कंपनीज बेनिफिट करती हैं, उनको सहायता मिलती है। अगर आप ऐसे देखें इसको, प्रणय और मेरी दो कंपनीज हैं और वो सारे के सारे कंप्यूटर्स बनाती हैं। अब सौरभ आता है और कहता है कि मैं भी इस बिजनेस में आना चाहता हूँ, मुझे भी आने दें। प्रणय और मैं सोचते हैं क्यों, अगर सौरभ आएगा, उसकी टेक्नोलॉजी ज्यादा अच्छी है, उसके लैपटॉप सस्ते हैं, हम फिर नहीं बेच पाएंगे। तो हमारे लिए ये ज्यादा जरूरी है कि जो प्रशासन है वो ज्यादा अंकुश लगाए विदेशी कंपनीज को आने में, ताकि हमारी जो मोनोपोली है वो रहे। तो कंपनीज भी चाहती हैं कुछ हद तक, आ, सरकार भी चाहती है, क्योंकि उसको अंकुश से, उसको रेगुलेशन से पैसा मिलता है, कंट्रोल मिलता है। और फिर ये एक पुरानी लेगेसी है कि जो फॉरेन कंपनी आएगी, जो निवेश लाएगी, उससे हम गुलाम बन जाएंगे।
यही जो चीज है, तो अब तो हम जब शायद नए नए आजाद हुए थे तो नया एक्सपीरियंस था और खूब सारी नई कंट्रीज थी, तो ठीक है थोड़ा कॉन्फिडेंस कम होना मुझे समझ में आता है।
जी।
लेकिन अब तो इतने साल हो गए हैं, हम इतने सालों से देख रहे हैं, इतनी कंपनियां हैं हिंदुस्तान में, हम बाकी कंट्रीज में भी देख रहे हैं जब बड़ी कंपनियां गई हैं, एटलीस्ट भारत कुछ कंट्रीज हैं जहां पर ऑब्वियसली कंपनीज ने जाकर के बहुत उल्टा सीधा काम किया है, ईरान में हुआ है, साउथ अमेरिका में हुआ है, लेकिन हिंदुस्तान जैसे बड़े देश में इस तरीके की चीज करना जो है, मतलब हमारा खुद का कॉन्फिडेंस की कमी दिखाता है ना, मतलब हमें तो इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए।
हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल दिखाता है, बिल्कुल दिखाता है। पर ये इसमें ही नहीं, आप औरों में देखें, आई मीन इकोनॉमी में है, मिलिट्री में, ऐसा क्यों है कि हमारी इतनी बड़ी सैन्य शक्ति, हमारी आर्मी बड़ी है, हमारी नेवी एयरफोर्स है, लेकिन तब भी हम आ, हम डिफेंस आ, हम डोमेस्टिक डिफेंस इंडस्ट्री तो नहीं बना पाए और अभी भी हमें थोड़ी थोड़ी वो हिचक होती है।
हम्म।
अगर आप अगर आप दक्षिण एशिया, भारत दक्षिण एशिया का केंद्र बिंदु है, भारत दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मुल्क है, तब भी वो सत्तर साल में अपने सारे पड़ोसी देशों को, पाकिस्तान को छोड़ भी दो यहाँ, बाकी देशों को ये एहसास क्यों नहीं दिला पाया है कि आपको हमारे साथ रहना चाहिए, न कि चीन के साथ। तो कहीं ना कहीं तो हमारी कॉन्फिडेंस लैकिंग है।
हाँ, और एक इसका मेरे पास एक और उदाहरण भी है, जैसे अभी एक बात चल रही है भारत में कि मैंड्रिन लैंग्वेज को बंद कर दिया जाए या कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट्स को रोक दिया जाए, तो उसमें एक ऑफिशियल स्टेटमेंट भी मतलब एक कोट किया था, उसमें उन्होंने बोला था कि it is not done with a predetermined mind to close them, we want to know what is in it for Indian students and India.
जी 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 जी।
मतलब ये भी दर्शाता है कि कैसे ऑफिशियल सोचते हैं कि हम देखेंगे कि इसमें भारतीय लोगों के लिए कुछ है भी कि नहीं, कि चाइनीज लैंग्वेज वो सीखना चाहते हैं तो हम डिटरमिन करेंगे।
ओ हाँ।
तो ये थोड़ा एक <laughs> एक है कि state will control everything, whether society, market, जो भी।
हाँ बिल्कुल। yes. पर वो पेटर्नलिस्टिक स्ट्रीक है ना आपकी, कि स्टेट को ज्यादा बेहतर पता है आपसे, मार्केट से, कंपनी से, कि आपके हित में क्या है, क्या सही बात है।
हम्म। हाँ।
तो वो डिसाइड करेंगे कि आप क्या पढ़ें स्कूल में, वो डिसाइड करेंगे कि आप आ, के लिए किस किस्म की नौकरियां हैं, वो डिसाइड करेंगे कि आपको क्या स्किल्स मिलने चाहिए, वो डिसाइड करेंगे कि आप कौन सी भाषाएं सीखें बचपन से।
तो इससे जुड़ा हुआ सवाल है अपर्णा, जैसे एक बहुत अच्छी हुई किताब में मैंने ये बात पढ़ी और मुझे पता नहीं था कि किस तरह आईएफएस और इंडियन फॉरेन सर्विस ने आर्थिक रिश्ते और व्यापार को अपने दायरे से काफी टाइम तक बाहर ही समझा था।
जी।
तो इसका तो असर हुआ होगा भारतीय विदेश नीति पर। और क्या अब हालात बदले हैं? जैसे मैं देखता हूँ ऑस्ट्रेलिया का जो फॉरेन अफेयर्स है उसको बोलते हैं DFAT, department of foreign affairs and trade, मतलब ट्रेड और फॉरेन अफेयर्स दोनों को वो एक साथ ही समझते हैं।
जी जी। हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन आईएफएस ने इसको ऐसे दरकिनार क्यों कर दिया शुरुआत में कि ये तो व्यापार है, हमारे लिए नहीं है? जबकि मुझे लगता है विदेश नीति का मेन उद्देश्य तो यही होना चाहिए कि समृद्धि हो, समृद्धि सब लोगों की हो, भारतीय लोगों की हो, उसके लिए व्यापार करना पड़े तो व्यापार करना चाहिए और कुछ करना पड़े तो, तो क्यों ऐसा हुआ?
हाँ, हाँ। बिल्कुल। <laughs> आजकल तो ये नहीं है, आजकल तो विश्व भर में हम भारत का नाम आर्थिक और वाणिज्य दृष्टि से शक्तिशाली देशों में समझा जाता है, लेकिन आजादी के बाद भारत की ये पहचान नहीं थी।
हम्म।
आजादी के समय तो लोग कहते थे कि भारत एक महाराजाओं और सपेरों का देश है, तो इसलिए उस समय विदेश नीति में इसका महत्व नहीं माना गया।
हम्म।
भारत को आर्थिक सहायता भी चाहिए थी उस समय, खाद्य सामग्री भी चाहिए थी, और इसलिए उस समय भारत ने आर्थिक बिंदुओं को इतना महत्व नहीं दिया। जो हमारी विदेश नीति का जो ये प्रशासन तंत्र है आईएफएस इंडियन फॉरेन सर्विस इसने भी इस काम को अपना नहीं समझा।
हम्म।
वाणिज्य, आर्थिक मामलों को इन राजनयिकों ने तवज्जो नहीं दी।
हम्म।
इसके असर एक ये हुआ कि वाणिज्य और आर्थिक निजी संस्थाएं भी कम प्रयास करने लगी। तो जैसे संस्थाएं हैं ये एसोचैम, फिक्की, सीआईआई, इन मामलों से थोड़ी बाहर रही और इनको इतनी सपोर्ट नहीं मिली सरकार से, इंडियन फॉरेन सर्विस से। इसलिए इसलिए भी हुआ कि बहुत समय तक भारत ने यह सोचा कि हमारी आर्थिक शक्ति को विदेशों में पूजा भी जाएगा, ऐसा हमें लगा कि ये जरूरी नहीं है। भारत ने चाहा कि हम दुनिया बदल देंगे और गरीब देशों का नेतृत्व बनाकर विश्व की आर्थिक नीतियों और जो संस्थाएं हैं, वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक, आईएमएफ, इनको हम बदल देंगे।
हम्म।
पर ऐसा तो नहीं हुआ।
हाँ।
और फिर हमें ये मालूम पड़ा कि सिर्फ गुट निरपेक्षता के साथ ये तो नहीं होगा, हम विश्व की आर्थिक नीति नहीं बदल सकते, हम वो संस्थाएं नहीं बदल सकते, बल्कि हमें अपने आप को आर्थिक शक्तिशाली बनाना पड़ेगा ताकि हम उन संस्थाओं में और संयुक्त राष्ट्र में हम अपनी जगह पा सके।
हम्म।
उसी के बाद हमने फिर 1980, 1990 में आर्थिक शक्ति अपनी बढ़ाई, विदेश नीति में इसका असर होने लगा। भारत के नेतृत्व ने चीन को भी देखा। चीन ने चुपचाप पहले अपनी आर्थिक स्थिति महान की और उसके बाद वो वहां पहुंचा जहां वो आज है, जिस पटल पे आज है वो। तो ये 1980, 1990 से ही भारत के राजनयिक आर्थिक और व्यावसायिक नीतियों को अपनाने लगे और इससे फिर बढ़ते बढ़ते कि भारत को सहायता मिले, जो उसको निवेश इन्वेस्टमेंट प्राप्त हो, जो व्यापार में आवश्यकता हो, उस सबको बढ़ावा देने लगे। विश्व स्तरीय जो संस्थाएं हैं, ये वर्ल्ड बैंक, एडीबी, डब्ल्यूटीओ, इसमें भी भारत भाग लेता है और भारत अपना पक्ष रखता है और भारत अब कई देशों को एड भी देता है, सहायता भी देता है और उस पर भी भारत अब नजर रखता है। तो ये बदलाव आ गया है। बदलाव सबसे ज्यादा इसलिए आया कि हमें शुरू में नहीं लगता था कि, कि अगर आप आर्थिक मामले में शक्तिशाली हो तो उससे भी फर्क पड़ेगा आपके स्टेटस या पटल पर। हमें जब ये एहसास हुआ कि जब तक हम सैन्य शक्ति नहीं बनेंगे और हम आर्थिक शक्ति नहीं बनेंगे, हमें बाकी देश शक्तिशाली नहीं मानेंगे और नहीं हमें यूनाइटेड नेशंस या कहीं पे हमें वो सपोर्ट मिलेगी, उससे बदलाव आया है। और उस बदलाव के कारण अब इंडियन फॉरेन सर्विस और, और बाकी जो मिनिस्ट्रीज हैं वो सब इसके लिए काम करती हैं। अब वो इकोनॉमिक पॉलिसी को इकोनॉमिक foreign policy मानती है। <laughs>
तो ये तो थोड़ा हाँ सकारात्मक रुख हुआ है। अ, अब ठीक है, अब आपने गुट निरपेक्षता ये शब्द का प्रयोग हुआ, तो ये तो मतलब भारतीय foreign policy का सबसे ओवर यूज टर्म है ना, मतलब हर आर्टिकल में ये लिखने को मिल जाता है, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, नॉन अलाइनमेंट, ये सब शब्द तो पक्का लोग प्रयोग करते हैं।
जी।
तो इन दोनों शब्दों की इतनी महत्वपूर्णता क्यों है भारतीय विदेश नीति में? और अभी भी मतलब हम तो समझते हैं नॉन अलाइनमेंट ठीक है, जरूरी था एक टाइम पे, हम लोग ना ही अ, अमेरिका के गुट में जाना चाहते थे ना ही यूएसएसआर के, तो ठीक है वो हो गया, समय तो निकल गया, यूएसएसआर ही नहीं है, फिर भी ये क्यों जरूरी है ये शब्द हमारे?
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। तो इसका यह है कि इस नीति, चाहे आप इसको गुट निरपेक्षता नॉन अलाइनमेंट कहें या स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी कहें, इस नीति का केंद्र बिंदु का कारण है आ, या विचार स्तंभ है कि स्वयं अपना मार्ग चुनना और अपने हित में खुद की ही फैसले लेना, अर्थात विदेश नीति में गुटों से अलग रहना।
हम्म। हम्म।
यह भारत की लेगेसी या विरासत है जो स्वाधीनता संग्राम तथा अंग्रेजी शासन से मिली है, क्योंकि अंग्रेजी शासन काल में भारतीयों को प्रशासन से और विशेषकर विदेश नीति से अलग रखा गया था और फैसले नहीं लेने दिए थे।
हम्म।
इसलिए स्वाधीन भारत अपने फैसले खुद लेना चाहता था और किसी भी गुट के साथ नहीं होना चाहता था। इसका सबसे बड़ा बड़ा उदाहरण भारतीयों के लिए ये होता था कि अपनी मर्जी के खिलाफ भारत की सेना दोनों विश्व युद्धों में ढकेल दी गई थी और हमारी फैक्ट्रीज को विदेश के लिए और युद्ध के लिए सामग्री बनानी पड़ी थी, जबकि यहाँ अकाल पड़ रहा था।
हाँ। हम्म।
अब मैं ये मानती हूँ कि हर कोई देश ये चाहता है कि, कि उसकी नीति स्वयं बनाई जाए, लेकिन भारत ने इसे नीति बना दिया है और सदा ये मानना चाहता है कि हम किसी भी गुट के दबाव में नहीं आएंगे, ना हम किसी और देश को सॉर्ट ऑफ, कोई और देश हमसे ये नहीं कह सकेगा कि तुम ये करो क्योंकि हम ये चाहते हैं, हम अपनी विदेश नीति खुद बनाएंगे।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
ये भी भारत मानता था कि वो किसी भी देश से दुश्मनी या दोस्ती सिर्फ इस बिना पे नहीं करेगा क्योंकि किसी शक्तिशाली देश से उस अमुक देश की मित्रता है या बैरी है या शक्तिशाली देश चाहता है कि भारत ऐसा करे, तो भारत अपने फैसले खुद लेना चाहता है।
हम्म।
तो अपर्णा, आई मीन इसमें एक मेरे को, सॉरी मैंने इंटरप्ट किया, लेकिन ये जैसे जो, जो ये वाला थिंकिंग है कि हमें विश्व युद्ध में हमारी सेना को धकेल दिया गया, एक्चुअली हिंदुस्तान अकेला देश है जहां कॉन्स्क्रिप्शन नहीं था, जहां जबरदस्ती किसी को सेना में भर्ती नहीं किया।
जी। नहीं, पत-, पता है। जी। हम्म।
पूरी हमारी आर्मी वॉलंटियर थी।
जी, वो ये है कि जो लेकिन डिसीज़न तो उसका वाइसरॉय ने किया था ना या लंदन ने किया था।
हाँ, वो ठीक बात है क्योंकि उस समय तो हम अलग देश, मतलब देश अलग थे, लेकिन हम तो ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थे ना, तो हम उस, उस
हाँ हाँ लेकिन हम खुश तो नहीं थे ना कि हम <laughs> ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थे। नहीं, पर ये बात भी आप सुन तो है ना कि जो पहला महायुद्ध था उस समय तो महात्मा गांधी ने सपोर्ट किया था
हम्म। हाँ जी, बिल्कुल।
जब लोगों को भेजा, पर उन्होंने इसलिए वो सपोर्ट किया था कि उन्होंने कहा था कि युद्ध के बाद आप हमारी बात माने और हमें थोड़े और, हाँ, जब वो नहीं हुआ तो फिर दूसरे विश्व युद्ध के समय कांग्रेस ने ये कहा कि हम हाँ कह सकते हैं क्योंकि हमें हिटलर और नाजी जर्मनी नहीं पसंद, नहीं जापान पसंद, लेकिन आप ये पहले बता दें कि हमें स्वाधीनता आप दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, और अगर आप नहीं दे रहे हैं तो फिर हम इसका विरोध करते हैं।
और हमें, और हमें आजादी दे देंगे। हाँ। हम्म।
और तभी फिर ज्यादातर कांग्रेस नेता तो जेल में भर्ती हो गए थे क्योंकि उन्होंने विरोध किया था इसका। क्विट india जिसकी एनिवर्सरी आज है शायद अगस्त नाइन्थ, तो वो है भारत की एक नीति रही है कि उसकी जो सैन्य शक्ति है आधुनिक भारत की, वो बाहर नहीं भेजी जाएगी सिवाय यूएन पीस कीपिंग मिशंस के।
हम्म। हाँ, 9 अगस्त। लेकिन हम यूएन पीस कीपिंग में सबसे बड़े कंट्रीब्यूटर भी तो हैं।
हाँ हाँ, पर वो हम मानते हैं, तो वो उसमें ये है, वो हम अपना संयुक्त राष्ट्र को जो हमारा मेंबरशिप का योगदान है वो हम उसको मानते हैं क्योंकि वो अंतरराष्ट्रीय शांति के लिए होता है, तो वो हम करते हैं। लेकिन इराक में, वियतनाम में, कोरिया में, अफगानिस्तान में हम अपनी सैन्य शक्ति नहीं भेजेंगे क्योंकि वो किसी और मुल्क में जा रहा है और वो यूएन या संयुक्त राष्ट्र के अंदर नहीं जा रहा है।
हम्म, बेसिकली हम किसी और देश के साथ मिल करके कुछ करने से कतराते हैं या घबराते हैं।
हाँ हाँ, हम संयुक्त राष्ट्र के साथ करेंगे, हम किसी देश के साथ नहीं करेंगे।
हाँ, तो वो मुझे तो थोड़ा बेवकूफाना लगता है, शायद ये जैसा भी शब्द हो, हम हमेशा ये मानते हैं कि अगर हमने किसी के साथ मिल के कुछ किया तो हम गौण हो गए। अरे किसी के साथ मिल के कर रहे हो तो तुम भी तो पार्टी हो ना, कि तुम सिर्फ
लेकिन मुझे लगता है कि हमारा कारण ये है कि हम नहीं चाहेंगे कि को, कोई दूसरा देश किसी और देश के साथ हमारे साथ वही करे। जब वो संयुक्त राष्ट्र के साथ होता है तो ठीक है, एक सौ नब्बे नहीं एक सौ सत्तर मुल्क तो हाँ कहते हैं ना,
नहीं, वो मैं समझ गया कि उनको है कि हमारे ऊपर एक बहुत बड़ी छतरी है तो फिर ठीक है किसी, लेकिन हम हमेशा ये सोच के चलते हैं कि हम किसी दूसरे देश के साथ कर रहे हैं तो हम दूसरे देश, दूसरा देश हमको लेके जा रहा है, हम मिल के जा रहे हैं, ऐसा हम क्यों नहीं सोच सकते?
क्योंकि हमारे हिसाब से जो ये सारे मैत्री योजनाएं या ये सुरक्षा योजनाएं होती हैं, ये सारी जो मिलिट्री अलायंसेस दिखती हैं हमें।
हम्म।
आ, हमें ये हमेशा लगता है कि अगर दो से ज्यादा लोग होंगे उस अलायंस में, उस योजना में, तो हम फिर अपने आप डिसीज़न नहीं ले पाएँगे। अगर तीन लोग हुए तो हमें बाकी दोनों की बात माननी पड़ेगी। अगर पाँच लोग हुए तो हमें बाकी चारों की बात माननी पड़ेगी।
हम्म, कि किसी कि ग्रुप में कि ग्रुप में सबने आंध्रा खाना ऑर्डर कर दिया तो हमें भी खाना पड़ेगा।
आ, हाँ।
<laughs> हम अपना अलग से बिरयानी ऑर्डर नहीं कर सकते।
हाँ हम अलग से बिरयानी ऑर्डर नहीं कर सकते। तो अगर सौरभ और मैं हैं तो सौरभ को मैं कह सकती हूँ देखो बिरयानी है वो बिरयानी ऑर्डर करो।
हाँ।
अब प्रणय भी आ जाता है तो उसमें कहता है नहीं नहीं वो कहता है कि नहीं बिरयानी क्यों आ रही है?
पर जब 160 देश होंगे या 200 देश होंगे तो दो 199 लोगों की बात माननी पड़ेगी फिर।
तो तब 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 हम शायद मान के चलते हैं कि
हाँ तो वो हमें ठीक लगता है।
हाँ।
सब इडली ऑर्डर करेंगे ना तो ठीक है।
<laughs> क्योंकि एक ये है ना कि जब 200 देश होंगे तो 200 के 200 ज़्यादातर एक बात तो नहीं मानेंगे ना। तो दो तीन देश तो तो बिरयानी भी होगी कबाब भी होंगे शायद उसमें सांभर और डोसे भी हों तो सब खुश हो जाएँगे।
हम्म। हम्म। नहीं, पर मुझे ये इसमें दिलचस्प बात लगी कि अ, हम लोगों को ऐसा क्यों लगता है कि हमें ही बात माननी पड़ेगी? अरे भारत इतना बड़ा फोर्स है, अब हम लोग अ, अगर हम मानते हैं कि भारत विश्व के 4-5 देशों में से, तो हमारे पास ये भी तो शक्ति होगी कि हम कह सकते हैं किसी एक गुट को कि भाई हम लोग ये बात नहीं करेंगे, आप चार लोगों को पसंद होगी पर हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि हमारे हित में नहीं है। हम लोग इस बाइनरी में ही क्यों सोचते हैं कि अगर हम किसी अलायंस में चले गए या फिर किसी भी गुट में चले गए तो हमें वो जो बोलेंगे करना पड़ेगा।
हम्म।
अब ये तो फिर से कम कॉन्फिडेंस की बात आ जाती है।
और कभी-कभी उनको भी तो वो करना पड़ सकता है जो हम बोलेंगे। ऐसी कभी-कभी लेन-देन की बात होती है, हो सकता है आज हमको कभी उनकी बात माननी है, कभी उनको हमारी माननी पड़ेगी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ लेन देन की बात होती है पर हाँ कोई बात सही बात है लेकिन उसमें एक ये है कि हमें इसलिए जब जब वो ग्रुपिंग बड़ी होती है वो ज़्यादा अच्छी लगती है छोटी कम पसंद है हमें।
हम्म। हम्म।
या तो दो लोग हों या सौ लोग हों। तो जैसे ये गुट निरपेक्षता नॉन अलाइन मूवमेंट काफ़ी सारे देश थे तो हर कोई एक बात तो नहीं मानता ना तो गुट में भी गुट हो जाते हैं। अगर ये छोटा सा हो जैसे क्वाड का आप ले लें जो india जापान ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका है उसमें भारत को कई बार ये लगता है कि बाकी बाकी दो जो हैं वो अमेरिका की बात में हाँ में हाँ में हाँ कहेंगे तो फिर भारत को या तो हाँ कहनी पड़ेगी या ना कहनी पड़ेगी तो थ्री वर्सेस वन हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ज़रूरी नहीं है मैं नहीं मानती कि ये होगा पर ये डर हमेशा हमें लगता है कि अगर सात आठ या दस लोग हों तो हम कुछ लोगों को जैसे आप ये विश्व व्यापार संगठन देखें डब्ल्यूटीओ उसमें हम अपनी तरफ़ से काफ़ी कामयाब हुए हैं वैसे कई सारी दिक्कतें हुई हैं लेकिन क्योंकि उसमें कई सारे देश हैं इसलिए आप कभी चीन के साथ आप कभी अमेरिका के साथ आप कभी यूरोप के साथ अलग अलग गुट बना सकते हैं और अलग अलग बातों पे अपनी बात मनवा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जितने कम लोग होते हैं उतना आपको लगता है कि आप अपनी बात नहीं मनवा पाएंगे या आपको किसी और की बात माननी पड़ेगी। मैं आप दोनों की बात मानती हूँ कि ये गलत बात नहीं है, लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि जब आप किसी ग्रुपिंग में जाएं, किसी योजना में जाएं, तो आपके कुछ प्री डिटर्मिन्ड आइडियाज हैं, विचार स्तंभ हैं और उनसे आप नहीं हटेंगे, तो आप नेगोशिएट करने के लिए नहीं जाते हैं, आप अपनी बात मनवाने के लिए जाते हैं, फिर दिक्कत होती है।
हम्म। हम्म। और अभी भी चल रहा है ये स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, काफी पॉपुलर चीज है। अभी भी हमें लगता है कि चाइना कुछ भी कर ले लेकिन हम लोग अमेरिका के साथ कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि फिर हम लोगों की स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी कम हो जाएगी।
अभी भी है।
तो थोड़ा ये जीरो सम थिंकिंग जो है वो यहाँ पे भी है। हमें लगता है कि वो लोग हमारे साथ है तो हमारा जरूर कुछ नुकसान होगा, इसीलिए वो कर रहे हैं। ठीक है, तो ये एक है। तो दूसरी बात अब हम लोग आ जाते हैं, अपर्णा आपने कहा था भारतीय जो पड़ोसी है उनके बारे में, तो अक्सर कहा जाता है कि भारत एक विश्व शक्ति तब तक नहीं बन सकता जब तक अपने सब पड़ोसियों के संबंध भारत के साथ बहुत अच्छे हो जाएंगे, तब तक हम लोग कुछ नहीं कर सकते।
जी।
तो ऐसा आपको लगता है क्या कि इसमें कुछ सही बात है?
हम्म।
क्योंकि मुझे तो नहीं लगता कोई भी ऐसा विश्व पावर है जिसके सब पड़ोसियों के साथ अच्छे रिश्ते हैं। तो ऐसे क्यों लगता है हमें कि ये सब, अब नेपाल को ही देख लीजिए अब ये हालात में, अब नेपाल चीन के साथ अच्छे रिश्ते बनाना चाहता है, बहुत सारे कारण है वगैरह वगैरह उसके लिए, तो क्यों इतना महत्वपूर्ण है नेपाल हमारे लिए?
जी।
नहीं है नेपाल जाना चाहता तो ठीक है, I am sure Nepal को भारत की ज्यादा जरूरत है, भारत को नेपाल से के
<laughs> आ, हाँ, ये, ये बात कई भारत के विदेश मंत्री पहले भी कह चुके हैं और वर्तमान वालों ने भी कहा है कि जब हम शक्तिशाली नहीं बन सकते अगर हमारे पड़ोसी देश हमारी तरफदारी नहीं करें। तो भारत ने हमेशा पड़ोसी देशों को तवज्जो दी है, आ, ये शुरू से हुआ है।
हम्म।
हमारी विदेश नीति इनका खास ध्यान रखती है। जैसे मैंने पहले कहा था, भारत मानता है कि भारत केंद्र बिंदु है और ये सारे जो पड़ोसी देश हैं वो हमारे एक्सटेंडेड फैमिली, विस्तृत परिवार जैसे हैं और हम इनका केंद्र हैं और इनको हमारी बात ध्यान में रखनी चाहिए और हमसे रिश्ते अच्छे रखने चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब कुछ इसमें दिक्कतें आई हैं सालों में। ये है कि स्वतंत्रता के समय जो हमारी सीमाएं थी वो सभी पड़ोसी देशों से ऐसी थी कि विवाद होने स्वाभाविक थे और कुछ स्थानों पर अभी भी सीमाएं थोड़ी फजी हैं, थोड़ी धूमिल हैं और इनसे विवाद पनपते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
आ, दूसरी बात यह भी है कि पड़ोसी देशों के जो लोग हैं वो भारत के लोगों से ये एथनिक और लिंग्विस्टिक संजातीय और भाषाई रिश्ते रखते हैं, संबंध रखते हैं कई स्थानों पे। और तो जो जहाँ पे ये होता है तो उस प्रांत का के या क्षेत्र के लोग जो हैं उनकी जो मंशा अगर भारत उसके विपरीत कदम करता है, तो कदम उठाता है, तो उससे पड़ोसी देश खिलाफ हो जाते हैं। जैसे कि आपने नेपाल कहा, तो नेपाल के साथ हमारी मैत्री में उतार चढ़ाव इसलिए भी होते हैं क्योंकि मधेसी जन सीमा के दोनों तरफ हैं और भारत ने यदि उनका साथ दिया तो नेपाल सरकार या नेपाल जनता खिलाफ हो जाती है।
हम्म।
बांग्लादेश में भी यही है, पश्चिम बंगाल, श्रीलंका से हमारे संबंध तमिलनाडु की प्रांतीय और संजातीय राजनीति पर निर्भर है।
हम्म।
जब हम ये बात करते हैं, ये इलीगल इमिग्रेंट्स की बात करते हैं कि ये बांग्लादेश से आ रहे हैं, तो उससे भी दिक्कतें होती हैं। तो हमारे जो आंतरिक मामले होते हैं उनसे भी हमारी विदेश नीति और हमारी पड़ोसी देशों के साथ विदेश नीति पर असर पड़ता है।
हम्म।
अब इतना जरूरी क्यों है? इसलिए है क्योंकि भारत मानता है कि भारत की जो अर्थव्यवस्था है, जो हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी है, जो हमारी सैन्य शक्ति है, जो हमारी सिक्योरिटी है, वो उसके लिए हमारे पड़ोसी देश सबसे पहले या सबसे प्रथम वृत्त में आते हैं।
हम्म।
अगर नेपाल हमारे इंटरेस्ट को याद रखेगा, अगर बांग्लादेश हमारे साथ होगा और चाइना के साथ नहीं, अगर श्रीलंका भारत की तरफदारी करेगा तो फिर वो चीन के साथ नहीं होगा, और वो भारत की इंटरनल सिक्योरिटी और एक्सटर्नल सिक्योरिटी दोनों के लिए जरूरी है। इसलिए आपने देखा है कि हर प्रधानमंत्री अपनी एक नई नीति बनाता है। उसको आप इंदिरा डॉक्ट्रिन कहें, नेबरहुड फर्स्ट डॉक्ट्रिन कहें, गुजराल डॉक्ट्रिन कहें, लेकिन हमारे सारे जो ये पड़ोसी देश हैं इनके लिए हम एक नीति बनाते हैं और हम चाहते हैं कि ये हमारे साथ रहें, हमारी बात माने, और जो बाहर के मुल्क हैं, चाहे वो चीन हो, रूस हो, अमेरिका हो, उनकी तरफदारी नहीं करें।
तो यहाँ पे अपर्णा, लेकिन आप देखिए चीन तो अपने सारे नेबर्स के साथ लड़ाई कर रहा है, हम्म, और हमारे नेबर से दोस्ती करना चाहता है। हम क्यों ये सोचते हैं कि हमारे लिए श्रीलंका ज्यादा जरूरी है और वियतनाम उतना जरूरी नहीं है?
जी।
मे बी हमारे लिए वियतनाम ज्यादा जरूरी है श्रीलंका से, नहीं?
<laughs> आ, मैं ये कहूंगी कि वियतनाम जरूरी है, आ, लेकिन श्रीलंका ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप देखें जैसे हमारी, अगर आप ज्योग्राफी को देखें, भूगोल को देखें, तो जैसे हम स्थित हैं, अगर अभी चाइना ग्वादर में है जो पाकिस्तान का पोर्ट है, चाइना हम्बनतोता में है जो श्रीलंका का है, चाइना बांग्लादेश में भी चाहता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो अगर चीनी सेना, चीनी नौसेना ग्वादर में हो, हम्बनतोता में हो, बांग्लादेश या म्यांमार में हो, और अगर चीनी थल सेना नेपाल में जो वो एक सड़क बना रहे हैं उससे हमारे बॉर्डर पे पहुंच जाए, तो ये हमारी के लिए तो अच्छी बात नहीं है कि हमें फिर और सैन्य शक्ति, हमें फिर और रिसोर्सेज चाहिए होंगे उनको उनको विफल करने के लिए। ये बात सही है कि हमें सिर्फ दक्षिण एशिया पे ध्यान नहीं देना, हमें मिडल ईस्ट पर भी ध्यान देना चाहिए, हमें वियतनाम, फिलीपींस, आसियान जो है ये association of South East Asian Nations, इनके साथ भी मैत्री और उनसे उनके साथ भी संबंध करने चाहिए। लेकिन अपने नेबर्स के साथ रिश्ते अच्छे रखना जरूरी होता है और इससे फायदा होता है, ये मैं तब भी मानूंगी। <laughs>
हम्म हम्म ठीक।
लेकिन इसके लिए हमें कुछ देना पड़ेगा, हमें धन उपलब्धि देनी होगी, हमें उनको सहायता देनी होगी जो हम उतना नहीं कर पाए। और चीन के पास ज्यादा पैसा है, या पहले अमेरिका के पास ज्यादा पैसा होता था या सोवियत यूनियन के पास, हमारे पास ना उतना पैसा है, ना हमारे पास उतनी उपलब्धियां हैं कि हम अपने बगल के देशों को दे सकें उतना पैसा और उतनी सहायता जितना वो चाहते हैं। तो वो हमारी दिक्कत रहती है हमेशा।
तो ये थोड़ा पेचीदा सवाल है क्योंकि मतलब जैसे नेपाल का ही एग्जांपल देख लीजिए, नेपाल के लोग भारत में आ सकते हैं काम करने के लिए और भारत के लोग नेपाल जा सकते हैं, कोई वीजा की जरूरत नहीं, पासपोर्ट की जरूरत नहीं।
जी जी जी।
शायद ऐसा अरेंजमेंट बहुत कम देशों के बीच ही होता होगा। फिर भी अब उसको तो दोनों देशों ने सम्मान लिया है कि ये छोटी सी बात है, बल्कि एक बहुत बड़ी बात है ना। और इसके बाद हम लोग और विषयों को ढूंढते हैं और झगड़ने के तरीके ढूंढते रहते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये भी एक अजीब बात है। तो मुझे अब ये नहीं समझ में आता कि भारत और क्या कर सकता है ऐसा जिससे कि नेपाल जैसा देश चीन के साथ संबंध ना बढ़ाए। तो मुझे तो कोई भी कारण नहीं लगता। और चीन अभी इकोनॉमिकली ज्यादा स्ट्रांग है india से, तो ऑब्वियसली वो थोड़ा ज्यादा इन्वेस्ट कर पाएंगे। और नेपाल के लिए भी रियलिस्टिक पॉलिसी यही होगी कि दोनों देशों से फायदा ले, india से भी ले और ची, चीन से भी ले। तो, तो इसका मुझे कोई सोल्यूशन नहीं दिखता। मुझे अभी भी ऐसा पता नहीं है क्यों क्यों नेपाल इतना जरूरी क्यों होना चाहिए। ठीक है, उनके चीन के साथ रिश्ते हैं तो ठीक है, अगर उनके पास वो चीन की आर्मी भी आ जाए तो भी हम हम तो न्यूक्लियर पावर है ना, ऐसा तो नहीं है कि चीन की आर्मी भारत में आ जाएगी अंदर। तो बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे वो तो हम लोग मैनेज कर सकते हैं। तो अभी भी मुझे ये कुछ एक ठोस कारण नहीं लगता क्यों हमें नेपाल और श्रीलंका से इनसे इतना ऐसा रिश्ता रखना चाहिए कि चीन उनके साथ कुछ करे ही ना।
नहीं, ये नहीं कि चीन के साथ कुछ करे ना, वो तो आप कभी नहीं कर सकते। आ, लेकिन आप ये कर सकते हैं कि वो देश आपको ज्यादा तवज्जो दे। और नेपाल और श्रीलंका से जो भारत का रिश्ता है वो वो एक आ, उनके आंतरिक मामले का भी है। श्रीलंका में भारत ने हमेशा तमिल इशू को सपोर्ट किया है और उससे जो सिन्हला मेजोरिटी है आ, अभी जो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हैं वो वो खुश नहीं है।
हम्म।
चीन हमेशा सॉर्ट ऑफ़ वो वो कभी आंतरिक मामलों में आता नहीं, वो सिर्फ़ वो सिर्फ़ पैसा देता है और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करता है। आम, लेकिन भारत तो आंतरिक मामलों में भी दखल देता है। वैसे ही नेपाल में भी। आ, ये मधेसी जन का एक है लेकिन जो प्रधानमंत्री हैं उनकी जो पार्टी है जो जो कम्युनिस्ट और माओइस्ट पार्टी से उससे भारत की हमेशा नहीं बनी है। हमारी तो ज़्यादातर या तो राजा से बनती थी या फिर जो नेपाली कांग्रेस पार्टी है।
हम्म।
तो आंतरिक मामलों का भी इसमें असर पड़ता है। और हाँ ठीक है हमारे पास सैन्य शक्ति है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम चाहें कि चीन न सिर्फ़ अक्साई चीन में हो बल्कि हिमाचल प्रदेश में भी हमारे सामने हो उत्तराखंड में भी हमारे सामने हो पूरे के पूरे नेपाल बॉर्डर पे हमारे सामने हो अरुणाचल में हमारे सामने हो सिक्किम में हो भूटान में हो। ऐसी क्या ज़रूरत है हमें? आप शक्तिशाली तब देश हो, होते हो जब आप किसी और को ये कन्विंस कर सको बिना सैन्य शक्ति के कि वो आपकी बात माने।
हम्म।
हम ये क्यों चाहते हैं कि नेपाल ना खुश हो तो उसको ना खुश होने दो और उसको चीन से पैसा लेना है लेने दो और उसको अगर चीन की सेना लानी है तो लाने दो। ऐसा क्यों होना चाहिए? हमें ऐसा कहना चाहिए कि हाँ ठीक है आपको चाइना से पैसा लेना है आप लें लेकिन आप हमारी बात हमारे इंटरेस्ट को ध्यान में रखें। हम आपके इंटरेस्ट को ध्यान में रखेंगे लेकिन दोनों को कुछ बराबर करना चाहिए और चीन को तिब्बत में रहना चाहिए न कि नेपाल के अंदर आना चाहिए। हमारे पास न इतना पैसा है न हमारे पास अभी इतनी शक्ति है कि हम पूरा का पूरा बॉर्डर जो अपना है वो चाइना के साथ जो दो जो लगभग चार हज़ार किलोमीटर लंबा है उसको हम अभी कहाँ प्रोटेक्ट कर पाए हैं? जगह जगह पे चीन और और ज़मीन ले रहा है हमारी। हम वो तो रोक नहीं पाए हैं। तो हम नेपाल के में अगर चीन आ जाएगा और हमारे बॉर्डर पर बैठेगा तब हम क्या करेंगे?
हम्म। हम्म।
तो हम क्यों चाहेंगे ऐसा? वैसे ही श्रीलंका में जो कोलंबो का पोर्ट है वो एक अच्छा पोर्ट है लेकिन श्रीलंका काफ़ी हद तक हमारे पोर्ट्स पे निर्भर है। हम ये क्यों चाहते हैं कि वो अगर ये इंडियन ओशन पे एक पोर्ट हो जो हमारे बिल्कुल बलग बगल में है कोलंबो वो अब चीनी पोर्ट बन जाए।
हम्म।
हमारे हित में तो नहीं है ये।
ठीक है, ये डिस्कशन हुआ आ, हमारे इंडियन सबकॉन्टिनेंट पर।
<laughs>
अब एक चैप्टर है आपकी किताब में आइडियाज़ एंड इंडिविजुअल्स, जिसमें आप लोगों ने डिस्कस किया है कि कैसे नेहरू का बहुत बड़ा योगदान रहा है भारतीय विदेश नीति पर।
जी।
तो किन ठोस तरीकों से प्रभावित किया है नेहरू ने और क्या वो विचार हैं जो आज भी भारतीय विदेश नीति में झलकते हैं?
जी। तो प्रभाव तो उनका काफ़ी रहा है एक इसलिए कि वो सत्रह साल तक प्रधानमंत्री थे और सत्रह साल तक विदेश मंत्री भी थे। वो अपने आदर्श कुछ लेकर के आए थे और उनकी कुछ महत्वाकांक्षाएं थी और वो जो लोग कहते हैं उसको हम नेहरूवियनिज्म कहते हैं। और जो उनके मुख्य बिंदु थे वो ये थे कि भारत एक पुरानी सभ्यता है और पुरानी संस्कृति है जो फिर कभी भी पुनर्वर्जित हो सकती है और विश्व को इसे ध्यान से और श्रद्धा से देखना चाहिए।
हम्म।
भारत दूसरी शक्तियों का पिछलग्गू नहीं बनेगा तो वो गुट निरपेक्ष नहीं होगा और अपनी अलग छाप बनाए रखेगा, स्वच्छंद विचार रखेगा।
हम्म।
यह भी थी कि भारत आर्थिक आत्मनिर्भरता में विश्वास रखता है और उसके आधार पर वो अपनी सभी नीतियां और संकल्प बनाएगा। ये भी कि भारत विश्व के सभी देशों की उन्नति और विश्व शांति, और इसमें ये वो उनकी आइडियलिज्म दिखाई देती है कि भारत विश्व के सभी देशों की उन्नति और विश्व शांति में हृदय से यकीन करता है और प्रयास करेगा और सभी संस्थाएं जैसे यूनाइटेड नेशंस, संयुक्त राष्ट्र का साथ देगा।
हम्म। हम्म।
इसका कारण ये था कि नेहरू जी विदेश नीति, मैंने बताया कि उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौसठ तक अपने उसूलों पे चलाते रहे। वो चाहते थे कि भारत विश्व में एक ऐसी भूमिका निभाए जो उसकी संस्कृति, उसकी सभ्यता के अनुरूप हो। वो एक इतिहासविद भी थे और वो यही सोचते थे कि भारत विश्व को सीख दे। और भारत के पास उस समय हमारे पास ना आर्थिक शक्ति थी ना हमारे पास सैन्य शक्ति थी, लेकिन इसके कारण हम जैसे कहते हैं we could punch above our weight, जब हमारे पास कुछ था नहीं और, लेकिन हम अपने आइडियल्स पर, हमने अपने विचारों पर हमने एक स्थान तो बनाया था अपना उस समय।
हम्म। हम्म।
बोल बच्चन होने को कुछ लगता नहीं है ना अपन।
<laughs> हाँ, पर वो भी तो दिक्कत हुई ना फिर हमें बाद में कि गुट निरपेक्ष देश भी गुट निरपेक्ष रह गए ना कई बार।
हाँ।
<laughs> जब हमारी लड़ाइयां हुई उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, तो वो सब गुट निरपेक्ष देश गुट निरपेक्ष ही रह गए।
हाँ। हाँ, कोई आया नहीं हमारे साथ।
हाँ।
फाइनली US ने साथ दिया बीच में हमारे।
ना, कोई नहीं आया। हाँ, US और यूके आया, वो बर्तानिया और अमेरिका आया हमारी मदद के लिए, सोवियत यूनियन नहीं आया।
हाँ। हाँ।
<laughs>
ये तो नेहरू के बारे में आपने कहा, उनके बाद के जो प्रधानमंत्री हैं उनके विदेश नीति में कुछ बदलाव आया है हमारी विदेश नीति में कि नेहरूवियन जो विचार है वही चलते आ रहे हैं अभी तक?
हाँ, ज्यादातर नेहरूवियनिज्म विचार चलते आए, थोड़ा उनमें जगह जगह पे लोगों ने ट्वीक किया है, थोड़ा बदलाव किया है, लेकिन अमूलचूल परिवर्तन नहीं हुआ है ज्यादा, क्योंकि जो उनके बाद लोग आए, जैसे हम शास्त्री को देखें, लाल बहादुर शास्त्री बहुत कम समय के लिए थे, दो साल के लिए थे, ज्यादातर आंतरिक मामले और फिर पाकिस्तान के साथ युद्ध में ही समय चला गया था।
हम्म।
इंदिरा जी ने थोड़ा, मैं कह सकती हूँ कि व्यवहारिकता में थोड़ा यथार्थवाद, रियल पॉलिटिक लाई थी वो।
हम्म।
ये कारण, और वो हमें दिखता है कि जब हम देखें उनकी जो इंदिरा नीति कहते हैं उसको, इंदिरा डॉक्ट्रिन, दक्षिण एशिया के देशों के प्रति, ये थी कि कोई भी शक्ति हिमालय पर्वत को लांग कर अगर दक्षिण एशिया में आती है तो उसे भारत का वर्चस्व स्वीकार करना चाहिए, और नहीं होता है तो फिर भारत से उसकी बददुश्मनी हो जाती है।
हम्म। हम्म।
आ, दूसरा पाकिस्तान 1971, उन्होंने जब पाकिस्तान से त्रस्त होकर ये बांग्लादेशी शरणार्थी आए थे और हमारा पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था, तब उन्होंने सोवियत यूनियन के साथ ये संधि की थी और हम आ, वो युद्ध जीत भी गए थे और बांग्लादेश भी बन गया था। तो वहां पे आपको ये, ये यथार्थवाद दिखता है, क्योंकि इंदिरा जी में काफी हद तक कोई बायस, बैगेज, पूर्वाग्रह नहीं था, वो नेहरू जी जैसे नहीं थी।
हम्म।
लेकिन बाकी मामलों में उनकी विदेश नीति ज्यादा नहीं बदली थी। राजीव ने भी वही रखा, सिर्फ फर्क ये पड़ा कि जैसे कि पाकिस्तान से संबंध शुरू सुधारे उन्होंने, चीन के साथ संबंध शुरू किए और अमेरिका से मैत्री भी बढ़ाई। और जो थोड़ा बदलाव उनके समय आया जो बाद में हमें दिखता है वो ये है कि उन्होंने आर्थिक नीतियों का सुधार प्रारंभ किया। थोड़ी इकोनॉमिक foreign policy, आर्थिक विदेश नीति राजीव के समय शुरू हुई और फिर वो आगे बढ़ी। असली बदलाव जो आया वो आया जब शीत युद्ध, कोल्ड वॉर खत्म हो गया, जब 1990-91 में हमारी आर्थिक हालात खराब हो गए, तो हमें व्यावसायिक नीति और हमें आर्थिक नीति में में बदलाव लाना पड़ा, हमें प्रशासन तंत्र की जकड़ कम करनी पड़ी, हमें इकोनॉमिक पॉलिसी पे ज्यादा ध्यान देना पड़ा। और जब सोवियत यूनियन नहीं रहा तो गुट निरपेक्षता का भी कुछ हद तक उसका कोई महत्व नहीं रहा। लेकिन गुट निरपेक्षता अगर चली भी गई तो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी तो आ गई। जैसे कहते हैं ना, the king is dead, long live the king. तो एक शब्द गया, दूसरा शब्द आ गया। क्योंकि आजकल हमारी विदेश नीति क्या है कि हम अमेरिका के साथ हैं, लेकिन हम रूस से भी मैत्री रखते हैं, हम यूरोप से भी रखते हैं, हम South East Asia, East Asia की तरफ हमारा लुक ईस्ट, एक्ट ईस्ट है, हमारा मिडल ईस्ट से भी रिश्ता है, वहाँ इसराइल से भी है, ईरान से भी है, सऊदी अरेबिया से भी है। सो हम हम अभी भी एक मल्टीपल अलाइनमेंट, मल्टीपल रिलेशनशिप्स, किसी एक देश के साथ हम मैत्री योजना नहीं रखते, किसी एक देश के सुरक्षा योजना में हम भावी नहीं होना चाहते, हम उसमें शामिल नहीं होना चाहते। तो जो विचार स्तंभ नेहरूवियनिज्म के थे वो ज्यादातर तो अभी भी लागू हैं, बदला तो है नहीं ज्यादा उसमें।
हम्म।
और प्रणय, तुम देखो ना, मतलब नेहरू को चाहे कितनी भी गालियां मिलती हैं, लेकिन वही सेम चीज अलग-अलग वर्ड में अभी भी हम विश्व गुरु बनना चाहते हैं।
बिल्कुल
हाँ।
ठीक है, विश्व गुरु बनने की तमन्ना जो है वो गई नहीं है।
हम्म।
नहीं गई नहीं। और ये भी आप देखो, ये मेक इन india और आत्मनिर्भर क्या है? नेहरू के समय भी तो सेल्फ सफिशिएंसी,
हाँ।
हाँ, तभी से
इकोनॉमिक और I mean वो तब से चली आ रही है इकोनॉमिक पॉलिसी फिर डिफेंस पॉलिसी में भी।
हम्म, हम्म।
तो वो तो तिहत्तर साल पुरानी बात है।
हाँ, तो मुझे लगता है नेहरू भी आज की डेट में नेहरू को फॉलो नहीं करेगा।
हाँ एक उनकी वो आ, कहा जाता है कि किसी ने उनसे पूछा कि आ, ये नॉन अलाइन तो उसने उन्होंने कहा कि नो नॉन अलाइनमेंट उनके हिसाब से नॉन अलाइन मूवमेंट नहीं होना चाहिए था। क्योंकि वो कहते थे कि फिर ये वो बन जाती है ना एक टैक्टिक होनी चाहिए ये एक पॉलिसी बन जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना क्योंकि फिर इसको आप पूछते रहेंगे आप इसके आगे नहीं बढ़ेंगे ना।
बिल्कुल। हाँ, ये बहुत बड़ी, ये आपने बड़ी अच्छी बात करी। हाँ, और अभी भी हम हर चीज को मूवमेंट बनाना चाहते हैं ना।
हाँ बिल्कुल मनाना चाहते हैं। जैसे कि ये आ, वो आ, लोग कहते थे जब महात्मा गांधी का जो ये सत्याग्रह और अहिंसा कि टैक्टिक अच्छी है ये लेकिन अगर आपने इसको स्ट्रैटेजी बना दिया आपने इसको नीति बना दिया तो दिक्कत आ जाएगी ना आपको।
तो हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अहिंसावादी तो आपकी विदेश नीति नहीं हो सकती अहिंसावादी तो आपकी सैन्य नीति नहीं हो सकती ना।
बिल्कुल।
किसी कारण के लिए उस समय आप उसको इस्तेमाल कर लें तो नॉन अलाइंड आप कुछ समय के लिए रहें। लेकिन और नेहरू का ये मानना था कि नॉन अलाइंड का मतलब ये नहीं कि मेरी बैरी है अमेरिका के साथ या दोस्ती है सोवियत यूनियन के साथ। जो हमने संधि साइन की वो इंदिरा गांधी ने की, नेहरू ने नहीं की थी।
हम्म, हम्म।
उनको अमेरिका से कोई दुश्मनी नहीं थी, ना बैरी थी तो अमेरिका से, ना सोवियत यूनियन से दोस्ती थी। ये था कि जब हमारे पास आर्थिक और सैन्य शक्ति नहीं है, हम अगर किसी योजना में, किसी अलायंस में घुस जाते हैं तो हमें दिक्कत होगी। पहले अपनी शक्ति तो बनाओ ताकि फिर तुम किसी और से कुछ कर सको।
हाँ, और वो हाँ, बिल्कुल, और वो समय भी अलग था, और मेरे ख्याल से उस समय में जो रेलेवेंट था वो कॉन्टेक्स्ट अलग था।
हाँ।
अब हम पुरानी चीज को सिर्फ थोड़ी घसीट सकते हैं।
हाँ बिल्कुल। पर हमारा है ना, हम काफी हद तक ये कल्चरल है ना कि हम लोगों को वो उसके ऊपर बिठा देते हैं, पटल के ऊपर।
नहीं नहीं, पर नेहरू को तो हम गिरा रहे हैं कब से, तब भी क्यों?
पर वो है ना <laughs> इसमें इसमें तो आ, मैंने एक लिख के रखा था इसमें वो इकबाल का वो ना कि यूनानो मिस्र रूमा सब मिट गए जहां से, बाकी है अभी भी नामो निशा हमारा। कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा।
हाँ, बिल्कुल।
तो आप कितना भी कर दें, विश्वविद्यालय नेहरू ने नहीं बनवाए थे, nuclear Bhabha atomic research centre, ये सब नेहरू के समय बना था, विदेश नीति नेहरू के समय, कूटनीति आपकी नेहरू के समय। लोग जो आपको जानते हैं दुनिया में वो नेहरू और गांधी के कारण जानते हैं, तो वो तो रहेगा ना। <laughs>
वो ठीक बात है, पर हम बदलने की कोशिश कर रहे हैं तो हमको, I mean, मेरे को लगता है कि हम सिंबॉलिक चीजें ज्यादा बदल रहे हैं कि प्लानिंग कमीशन हटा दिया तो ठीक है, लेकिन अगर हम एक्चुअल foreign policy को रीथिंक करें तो वो ज्यादा सब्सटैंशियल चेंज होगा ना।
हाँ। बिल्कुल।
हम्म।
पर हम सब्सटैंशियल चेंज हमें हमें दिक्कत होती है ना, हम हम प्लान नहीं करते ना, हमारे पास प्लानिंग कमीशन रहा हो, हम प्लानिंग सच में नहीं करते ना।
हम्म।
जो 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 मुल्क प्लान करते हैं वो सोचते हैं अच्छा बीस साल बाद क्या होगा, और हमें 20 साल या 40 साल आगे जो ये दुनिया होगी हम कहाँ होंगे उसमें।
वो तो बिल्कुल। हम्म।
हमारा तो ये मानना है हम 5000 साल से थे, हम 5000 साल आगे रहेंगे, आप हमें थोड़ी ना भूल सकते हो।
हम्म।
हम्म।
और क्योंकि हम होंगे इसलिए हम जरूरी होंगे, तो हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है उसके लिए।
<laughs> उसमें मुझे एक बात याद है, जैसे ऑस्ट्रेलिया ने एक India strategy 2035 document release किया था, तो मैंने वो देखा और मैंने सोचा कि अभी तक तो india ने भी नहीं रिलीज किया india स्ट्रेटजी डॉक्यूमेंट 2035, ऑस्ट्रेलिया ने रिलीज कर दिया india स्ट्रेटजी डॉक्यूमेंट, तो वो मुझे दिलचस्प लगा।
जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल नहीं। <laughs> <laughs>
तो ठीक है, अब एक आखिरी सवाल अपर्णा, हम लोग जानना चाह रहे थे कि अब जो आपकी अगली किताब है वो तो भारतीय विदेश नीति के भविष्य पर है, तो आपको क्या लगता है क्या कुछ प्रमुख बदलाव आप देखना चाहती हैं भारतीय विदेश नीति में जिससे कि Bharat can become, can make India great, not again but make India.
जी, जी। जी। Great, <laughs> तो इसमें आ, मैं ये कहूंगी कि वैसे तो हम भारतीय हैं, हम ये सदा you know अपेक्षा यही करते हैं कि भारत विश्व के पटल पर अनूठी भूमिका अदा करेगा, वो एक शक्तिशाली देश होगा, और ये उम्मीद हमारी पिछले सत्तर तिहत्तर सालों से चली आ रही है।
हम्म।
हमारा नेतृत्व भी यही चाहता है कि ऐसा हो, और हम अभी इस समय हम दो देश में से एक हैं जिसकी जनसंख्या एक बिलियन से ज्यादा है।
हम्म।
लोग ज्यादातर 25 या 30 साल की उम्र से कम हैं। हमारी सैन्य शक्ति विश्व के चौथे स्थान पर है। लेकिन हम ये हमेशा सोचते हैं कि, कि आशा और महत्वाकांक्षा ही पर्याप्त होते हैं। हम इसकी क्षमता अवश्य रखना चाहते हैं कि विश्व के अग्रणी देशों में, ग्रेट देशों में हमारा स्थान भी हो, लेकिन हम, जो मैंने कहा था, आप स्ट्रैटेजी, आप इम्प्लीमेंट, कार्यान्वयन आप वो नहीं कर पाते, हम वो नहीं कर पाते। हम चाहते हैं कि हम विश्व में नेतृत्वता की भूमिका अदा करें, लेकिन जो सख्त फैसले जरूरी हैं इसके लिए, उन्हें करने में हम हमेशा चूकते हैं। और इसमें मैं कहूंगी जैसे कि सामाजिक क्षेत्र में है, अभी भी अगर हम इश्यूज देखें जैसे कि द स्टेटस ऑफ वुमेन, वो क्या है, इश्यू जैसे कि गौ हत्या या गौ सुरक्षा, अस्पृश्यता, ये सब हमारे पास, हमारे साथ अभी भी पिछले सत्तर पिछहत्तर सालों से चले आ रहे हैं और अभी तक हम इनके बारे में कुछ कर नहीं पाए। सैन्य शक्ति, हमने अपनी मॉडर्नाइजेशन के बारे में बात की थी 2002 में, 18 साल हो गए हैं, चीन ने मॉडर्नाइजेशन शुरू की सैन्य की, सैन्य शक्ति की, और उन्होंने खत्म भी कर दी है। हमने अभी तक शुरू ही नहीं की है अपनी मॉडर्नाइजेशन। हमें जब जरूरत पड़ती है हम जाकर के खरीद आते हैं, हम बाजार जाएंगे कुछ उठा के ले आएंगे उस समय के लिए। हम 20 या 40 साल आगे का सोचते नहीं कि हमें क्या क्या चाहिए। आर्थिक मजबूती, 1990-91 में हमने रिफॉर्म्स पास किए थे। तीस साल हो गए हैं।
हम्म।
जो ज़रूरी रिफॉर्म्स है हम नहीं पास करते। विदेश नीति अभी भी हम ठीक है, हम गुटनिरपेक्ष नहीं है, लेकिन अब हम स्ट्रेटेजिकली ऑटोनोमस है, कूटनीतिक स्वायत्तता में हम विश्वास रखते हैं।
हम्म।
और इन सबको हासिल करने के लिए, शक्तिशाली बनने के लिए जो ये ग्रैंड स्ट्रेटजी चाहिए वो हम में नहीं है। और इस बात पे मैं एक, एक कहावत पे एक खत्म करना चाहूंगी कि उद्यमे ही सिद्ध्यन्ते कार्याणि न मनोरथे, नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशंति मुखे मृगा। सोते हुए सिंह के मुंह में हिरन नहीं जाएगा, सिंह को उठ करके खुद हिरन ढूंढना पड़ेगा, मारना पड़ेगा और खाना पड़ेगा।
हम्म।
आप ये सिर्फ नहीं समझ सकते <laughs>
इतना काम करवाओ।
हम्म।
कि क्योंकि आप एक पांच हजार साल पुरानी संस्कृति हैं, आप एक वन पॉइंट फोर बिलियन लोग हैं और दुनिया चाहती है, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, अमेरिका हो, जापान हो, बर्तानिया हो, आ, ये सब चाहते हैं कि आप अग्रणी बने, कि आप बन जाएंगे।
हम्म। हम्म।
आपको करना पड़ेगा उसके लिए कुछ। अगर आप वो नहीं करेंगे तो फिर सत्तर साल बाद भी एक और अपर्णा, एक और प्रणय और एक और सौरभ यही बात पूछ रहे होंगे कि भारत अग्रणी क्यों नहीं बना।
हम्म। ठीक है अपर्णा, बहुत अच्छी बात कही आपने और, अ, इसी बात पर एंड करते हैं पुलियाबाज़ी। और मैं अपने लिसनर्स को, अ, ये दोनों किताबों के लिंक शो नोट्स में होंगी, जरूर देखिए किताब और सोचिए भारतीय विदेश नीति जैसी है वैसी क्यों है और आगे क्या बदलाव आने चाहिए भारतीय विदेश नीति। तो शुक्रिया अपर्णा, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks Aparna.
शुक्रिया प्रणय और गौरव, थैंक यू.
उम्मीद है आपको भी मजा आया। यह Podcast संभव हो पाया है तक्षशिला इंस्टीट्यूशन के सपोर्ट के कारण। तक्षशिला पब्लिक पॉलिसी में शिक्षा और अनुसंधान के लिए स्थापित एक स्वतंत्र संस्था है। आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, आपकी उम्र कुछ भी हो, अगर आप पब्लिक पॉलिसी, विदेश नीति या टेक्नोलॉजी गवर्नेंस में रुचि रखते हैं तो तक्षशिला की वेबसाइट takshashila dot org dot in पर उनके कोर्सेज को जरूर चेक कीजिए। और अगर आप पुलियाबाज़ी में शामिल होना चाहते हैं तो हमसे कनेक्ट कीजिए puliyabaazi at gmail dot com पर या फिर एट पुलियाबाज़ी ट्विटर पर। शुक्रिया।
I hope you enjoyed that show. So it's been a really fun week on the network. Please do definitely check out all the regular shows that you do. But in addition, let me give you a few recommendations. On Agla Station Adulthood, Ritasha and Ayushi Talk Siblings. Really fun episode. I think you'll enjoy that. Nishad Pai Vaidya is on Cyrus, and they discuss, uh, hey, cricket and a lot of different things around cricket. I think you'll enjoy that as well. Old friend Parmesh Shahani, he was on Absolutely Right. Definitely do check that out. Tymal Mills was on Edges and Sledges, another episode which I've heard really good things about. I haven't heard it yet. I need to listen to that soon. And guys, Uncle Please Sit. Definitely listen to that. They've been killing it. This week they have Abby Phillips, a doctor talking about medical misinformation. Last week, Paromita Vohra was talking about sex education and who needs it. They've been really killing it. Definitely do check that out. And with that, hope to see you again next week.
Do you wish you were smarter? Well, so do we. But the next best thing?
We could make you sound smarter.
And to help you with this endeavor, we are Simplified, a podcast uh, that attempts to break down the complex world around you with a little knowledge, a lot of poor jokes, and a ton of random trivia.
Episodes out every Monday.
On the IVM Podcast app or wherever you get your podcasts.
See ya!